हेलो दोस्तों स्वागत मेरे वीडियो है काउड व्लॉक्स में आज हम आपको लेकिया हैं दसरत महल पे पिछले वीडियो में हम आपको कनकभवन लेके गया थे कनकभवन से थोड़ी ही दूर पे दसरत महल है तो दसरत महल को पूरी तरह रिपेंट किया जा रहा है पस एक कलर में केवल और केवल लाल आप पिछला कोई भी वीडियो देखे होंगे यूटूब पे या आप आये होंगे तो यहाँ पे जो इनके दिवाले थी वो कई रंग के थी लेकिन आप बदल दी गई है तो आप जै दसरत महल त्रेता यूग के समय का है लेकिन वही दसरत महल नहीं है वही अस्थान है क्योंकि त्रेता यूग में जो दसरत महल था श्री राम चंदर जी का जो महल था महराद दसरत जी का जो महल था जहां पे दसरत जी रहते थे उस महल में 11,90,381 सैनिक रहा करते थे तो जा कुछ जादा बड़ा नहीं है तो ये मंदिर में तब्दीर कर दिया गया क्योंकि लाखों साल पहले ये कभी महल हुआ करता था सामय का दौर आया कई बार यहां पे लूट पार्ट भी हुई तोड़ फोड़ भी की गई मुस्लिम सास को द्वारा तो बहुत कुछ बदल गया ह तो यहां पे इतने धेट सारे आप जो जूठन पतल देख रहे हैं यहां पे भी फ्री का खाना दिया जाता है आप जब भी दरसरत महल आएगा तो प्रसाद ग्रहन करिएगा दर्सन करने के बाद दर्सन करने से पहले नहीं तो यहां पे भी आपको सुबच 6 बज़ से लेक जाता है और यहां पे भी आपको फ्री का खाना दिया जाता है तो चलिए हम चलते हैं महल के अंदर या मंदिर के अंदर मुख्य मंदिर में जाने से पहले ही आपको द्वार पे श्री हनुमान जी का एक मंदिर दिखेगा उपर श्री राम जी का धनुस का आकार का पुरा इस्ट्रक्चर बनाये गया है और बीना हनुमान जी के राम जी रही नहीं सकते तो इसलिए यहां पे द्वार पे ही हनुम जी हैं तो चलिए हम चलते हैं मंदिर के अंदर आपको एक बार मंदिर बाहर से दिखा दें पहुत ही सुन्दर है पहुत ही सुन्दर है तो हम आ चुके हैं मंदिर के अंदर यहां पे अभी सारे सरद्धाजलू लोग बैट के इंतजार कर रहे हैं क्योंकि अभी अभी यहां पे भगवान का भोग लगा है तो भोग लगने के 15 बिनिट बाद ही परदा हटाया जाता है वहां पे देख रहे हैं आप लाल रंग का प पहल हुआ करता था लेकिन समय के अनुसार यह चोटा हो गया कई बार लूट पाट हुए जगा जगा अगल बगल के अस्थानियों लोग भी यहां पे आप बसने लगें तो सब कुछ अड़प लिया यहां पे मंदिर के अंदर दसरज जी कौसल्या माता और स्री राम जी का एक अद्भूत पेंटिंग बनाया गया है जो कि देखने में बहुत ही सुन्दर है तो यहां पे हम कुछ देर इंतजार करते हैं प्रभू का आपको दर्सन कराएंगे उसके बाद ही हम यहां से चलेंगे तो 15 मिनट दीरे दीरे बीच चुका है अब फाटक खुलने वाला है तो परदा हटेगा आप देखें यहां से परदा हट गया है हम आपको श्री राम चंद्र जी का दर्सन कराते हैं जो की बहुत ही अध्भूत है लेकिन यहां पे केवल स्री राम चंद्र जी ही नहीं है सी सारे परिवार के ही लोग बसते हैं तो यहां पे केवल अके लिए सीता जी नहीं है अके लिए राम जी नहीं है क्योंकि यह दसरत महल है तो जाहिर सी बात है जहां मुख्य सदस्य होता है वहीं पे सारे परिवार के लोगों का मुर्ती है यहां पे पूजा होती है यह सिद् परवत की कहानी हम अगले वीडियो में ही बताएंगे तब तक के लिए जैसरी राम तब हम चलते हैं अब बाहर आप आईएगा तो यहां पर निश्चिंत हो के घूमीगा क्योंकि जगा जगा फ्री का खाना मिलता है कोई दिक्कत नहीं और आयोध्या बहुत ही सुंदर नगर तो यहां पर लोग यग्य कर रहे हैं अपने अपने पाठ पूजन का प्रयास कर रहे हैं तो यहां पर बहुत बड़ी मात्रा में यग्य भी हो रहा है तो चलिए हम निश्ट वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए जैसरी राम जैहिंद